भारतीय वास्तुकार को रॉयल गोल्ड मेडल 2020 प्रदान किया गया, जो वास्तुकला की दुनिया में सर्वोच्च सम्मान में से एक रहा है। आपको बताना है रॉयल गोल्ड मेडल 2020 पाने वाले कलाकार कौन है। नाम दिया गया सतीश चंद्र गुजराल, हसमुख पटेल, बालकृष्ण दोषी और बिमल पटेल का नाम दिया गया है। सही जवाब आपको देना है। 2020 की बात हो रही है और 2020 में जिसे रॉयल गोल्ड मेडल मिलता है उसका नाम है बालकृष्ण दोषी। तो प्रख्यात वास्तुकार हैं बालकृष्ण दोषी। आपको सही जवाब बी के साथ देना होगा मित्रों। B is the right answer लगाओ। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन कह रहा है के जी सुब्रमण्यम जाने जाते हैं। नाम दिया गया चित्रकार हैं, छापाकार हैं, मूर्तिकार हैं, फिल्मकार हैं। आपको बताना है के जी सुब्रमण्यम का संबंध कैसा है। तो एक प्रख्यात चित्रकार हैं। First is the right answer लगाओ। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। प्रश्न संख्या तीन कह रहा है ब्रिटिश दृश्य चित्रकार का नाम बताओ। ब्रिटिश दृश्य चित्रकार की अगर बात हो, कांस्टेबल, टिपेलो, एंड्रियोसाई और जो है विलियम होगार्थ का नाम दिया गया है। दृश्य चित्रकार के रूप में हो, वो भी ब्रिटेन के हों, तो सही जवाब जॉन कांस्टेबल लगाइएगा। First is the right answer बनाइएगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। चार नंबर क्वेश्चन आपसे कह रहा है ब्लू सर्कस। ब्लू सर्कस किसने चित्रित किया? ब्लू सर्कस किसने चित्रित किया? नाम दिया गया माने ने किया, हेनरी मातिस का है, पाब्लो पिकासो या फिर मार्क शागल का नाम दिया गया। ब्लू सर्कस की अगर बात हो मित्रों तो सही जवाब लगाइएगा मार्क शागल के साथ। D is the right answer बनाइएगा। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। पंद्रह नंबर नहीं पांच नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे ये है, कैलाश मंदिर के एलोरा गुफा चित्र की छवियां हैं। कैलाश मंदिर की जो एलोरा गुफा है उसकी चित्र की छवियां देवी काली हैं, चित्र कल्पसूत्र है, बुद्धिस्ट तो जातक है या फिर भगवान विष्णु और देवी लक्ष्मी है। आप जानते हैं कैलाश की जो मंदिर है वहां पे भगवान विष्णु को और साथ में देवी लक्ष्मी को दर्शाया गया। तो सही जवाब डी के साथ दो मित्रों। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चंस की तरफ। छह नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है दादा मैनिफेस्टो। दादा मैनिफेस्टो किसने चित्रित किया? नाम दिया गया कुर्बे और दोमिये ने किया, अल्बर्ट ग्लेसेज और जॉन वेंटजिंगर ने किया, ह्यूंगलो बाल और जो है तिस्ताना तांजारा ने किया या फिर फ्लैपो टेमेसियो मेरीनेत्ती ने किया है। दादा मैनिफेस्टो की अगर बात हो मित्रों तो सही जवाब ह्यूंगलो बाल और जो है तास्तान तांजारा का लगाइएगा। C is the right answer बनाइएगा। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चंस की तरफ। सात नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे ये रहा, चित्राकार रेखाएं अभिव्यक्ति नहीं करती हैं। नाम दिया गया उत्तेजना, गति, शक्ति, आघात। तो जो चक्राकार रेखाएं हैं वो क्या उत्पन्न नहीं करती हैं? तो कभी आघात नहीं दिखाती, यानी आघात को नहीं दर्शाती। तो सही जवाब डी के साथ लगाओ। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चंस की तरफ। आठ नंबर क्वेश्चंस कह रहा है निहाल चंद्र कलाकार किस शैली से संबंधित है? नाम दिया गया जैन शैली, कांगड़ा शैली, भ्रंश शैली और राजस्थानी शैली। आपको बताना है निहाल चंद्र कहाँ के संबंध रखते हैं।
निहाल चंद की अगर बात हो तो राजस्थानी शैली के अंतर्गत आते हैं। आपको सही जवाब डी के साथ देना होगा मित्रों। D is the right answers बनाओ। अगला क्वेश्चन नौ नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। जयपुर शैली के चित्रकारों की प्रिय विषय वस्तु क्या रही है? नाम दिया गया बिहारी सतसई है, बाल चित्र है, लोक चित्र है या फिर रेखा चित्र है। तो जयपुर शैली के चित्रकारों की जो सबसे प्रिय विषय वस्तु मानी जाती है वो बिहारी सतसई मानी जाती है। सात सौ दोहों का समूह है बिहारी सतसई, बिहारी जी ने इसे लिखा है तो बहुत अच्छे से क्वेश्चंस पूछा जाता है। सही जवाब फर्स्ट के साथ बनता है। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चंस की तरफ। दस नंबर क्वेश्चंस आपकी स्क्रीन पे है। बनी ठनी पेंटिंग जिस दरबार के चित्रकारों की रचना थी वह था। नाम दिया गया सिख दरबार, मांडू, कांगड़ा और किशनगढ़। आपको बताना है बनी ठनी पेंटिंग जिसके दरबार में रही है मूल रूप से उसका संबंध किशनगढ़ शैली से होगा। D is the right answers. बढ़ेंगे अगले क्वेश्चंस की तरफ। ग्यारह नंबर क्वेश्चन कह रहा है हुमायूं का मकबरा किसने बनवाया था? नाम दिया गया अकबर, बाबर, शाहजहां, जहांगीर। हुमायूं का मकबरा का अगर बात हो मित्रों तो सही जवाब आप अकबर के साथ लगाना। अनपढ़ राजा Akbar is the right answer. बारह नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे ये रहा। आईने अकबरी पुस्तक के लेखक कौन थे? नाम दिया गया केशव, दसवंत, जगन्नाथ और अबुल फजल का नाम दिया गया है। आईने अकबरी पुस्तक के बारे में बताया जा रहा है किसने लिखा, तो सही जवाब अबुल फजल के साथ देना। D is the right answer बना लेना। थर्टीन नंबर क्वेश्चन कह रहा है मुगल चित्रकला विकसित हुई। नाम दिया गया बाबर, औरंगजेब, अकबर, हुमायूं। आपको बताना मुगलिया चित्रकला विकसित होती है तो मुगलिया चित्रकला मूल रूप से अकबर के काल में विकसित होती है। मुगलिया चित्रकला या फिर मुगलिया शैली की अगर बात हो, शैली, मुगलिया शैली की अगर बात हो किसके काल में, तो याद रखिएगा अकबर के काल में मुगलिया शैली। अगर पूछे मुगल में मूल रूप से पोर्ट्रेट बनाने का, पोर्ट्रेट बनाने का जो कार्य स्टार्ट होता है किसके, तब भी आपको अकबर ही लगाना होगा। साहित्यिक विकास भी बहुत ज़्यादा अकबर के काल में हुआ है, याद रखिएगा। जबकि मुगल वंश का शासक जो है यानी स्थापक आप जानते हैं बाबर होता है। और जो है अगर पूछा जाए दीनपनाह नगर किसने बनाया तो आपको हुमायूं के साथ आंसर टिक करना होता है। अगला क्वेश्चन चौदह नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा, पूछ रहा है कला के नवजागरण के सूत्रधार कौन थे? कला में नवजागरण के सूत्रधार भावेश चंद्र सान्याल हैं, अवनी बाबू हैं, नंदलाल बोस हैं, जामिनी रंजन राय हैं। नाम खूब दिए गए हैं, आप जानते हैं नवजागरण कहे चाहे वो मूल रूप से पुनर्जागरण कहे, तो सही जवाब आपको अवनी बाबू ही लगाना होगा, अवनीनाथ टैगोर ही लगाना होगा। बी is the right answer बनाओ मित्रों। पंद्रह नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है। ब्रह्मा विष्णु और महेश की त्रिमूर्ति वाला स्थापत्य कहाँ अवस्थित है? आपको बताना है अजंता में है, एलोरा में है, एलिफेंटा में है या फिर कार्ले गुफा में है। सही जवाब आपको देना है ब्रह्मा विष्णु और महेश की त्रिमूर्ति वाला जो स्थापत्य है कहाँ पाया जाता है। सही जवाब एलिफेंटा गुफा दिएगा। B is the right answer बनाइएगा। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। सोलह नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे ये रहा। आपसे पूछ रहा है बूंदी शैली के चित्रों में किस प्रकार के रंगों का प्रयोग अधिक किया गया? नाम दिया गया खनिज रंग, जल रंग, रासायनिक रंग, सोना चांदी रंग। आपको बताना बूंदी शैली, बूंदी शैली में ज्यादातर कौन से रंगों का प्रयोग हुआ है मित्रों?
तो सही जवाब सोना चांदी यानी गोल्डन कलर ज़्यादा हुआ है। D is the right answer. सत्रह नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे ये रहा। जहांगीर की चित्रशाला में हिंदू चित्रकार था, नाम दिया गया मुकुंद है, बिशनदास है, चतुर्मणि है और जो है हरबंश है। नाम बताना है जहांगीर की चित्रशाला में हिंदू चित्रकार कौन था। हिंदू चित्रकार की अगर बात हो मित्रों तो सही जवाब बिशनदास लगाओ, C is the right answer बनाओ। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन एटीन नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। बाघ की गुफाएं कहाँ स्थित है? नाम दिया गया महाराष्ट्र में, उत्तर प्रदेश में, मध्य प्रदेश में और गुजरात में है। बाघ की गुफाएं आपको बताना है। आप जानते हैं धार जनपद मध्य प्रदेश में है। सही जवाब बी के साथ लगाओ, B is the right answer बनाओ। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। उन्नीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है किस स्थापत्यविद ने नई दिल्ली में स्वतंत्रता स्मारक का निर्माण किया? बताना है प्रदोष दास गुप्ता ने किया, डीपी राय चौधरी ने किया, रामकिंकर बैज ने किया या फिर धनराज भगत ने किया। स्वतंत्रता स्मारक का निर्माण मूल रूप से किसने किया है? तो सही जवाब डीपी राय चौधरी को देना होगा, B is the right answer लगाना होगा। प्रख्यात मूर्तिकार डीपी राय चौधरी आपको सही जवाब देना होगा। प्रश्न संख्या बीस पूछ रहा है मित्रों, अनारकली। अनारकली राष्ट्रीय संग्रहालय जो है नई दिल्ली में रखी हुई है। आधुनिक जो है राष्ट्रीय आधुनिक कला संग्रहालय नई दिल्ली में रखी हुई है। किसका चित्र है अनारकली? आपको बताना है छितीन बाबू ने लिखा, अवनींद्र बाबू ने लिखा, अब्दुल रहमान चुगतरई की है या फिर असित कुमार हालदार की है। आपको बताना अनारकली किसने चित्रित किया है। अनारकली की अगर बात हो मित्रों तो अबुल रहमान चुगतरई लगाइएगा, बी is the right answer बनाइएगा। बढ़ेंगे क्वेश्चन की तरफ। ट्वेंटी वन नंबर क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है कि अभिव्यक्ति अच्छा अभिव्यंजनावाद, अभिव्यंजनावाद किस देश की कलाकारों द्वारा शुरू किया जाता है? जर्मनी, इटली, रूस, फ्रांस। आपको बताना अभिव्यंजनावाद जैसे शब्द आए अभी तुरंत लगाओ जर्मनी। अगला क्वेश्चन बाईस नंबर, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। पूछ रहा है उत्तर प्रदेश राज्य ललित कला अकादमी कहाँ स्थित है? उदयपुर में, लखनऊ में, कोटा में, जोधपुर में। अरे यार यूपी का पूछा गया, एक ही शहर का नाम दिया गया, कम से कम कानपुर और जो है इसके साथ अन्य शहर के नाम झांसी वांसी दे देते, कानपुर दे देते, जौनपुर दे देते, तब तो मानने में थोड़ा अच्छा लगता है। इसमें तो सीधा आंसर सी आएगा, C is the right answer आएगा। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। तेईस नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है। मौलाराम किस शैली का प्रसिद्ध कलाकार है? राजस्थानी, मंडी, पहाड़ी और बसोली। आपको बताना है मौलाराम कहाँ का बढ़िया वाला चितेरा है। सही जवाब आप सब लोग दे रहे हैं पहाड़ी शैली का, B is the right answer बनाओ। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। ट्वेंटी फोर नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे ये रहा। अंडाकार रूप में व्यक्ति चित्रण किस शैली में हुआ था? अंडाकार रूप में व्यक्ति चित्रण राजस्थानी में हुआ, अपभ्रंश में हुआ, कंपनी में हुआ या फिर पहाड़ी में हुआ। अंडाकार रूप में व्यक्ति चित्रण कहाँ दिखाई देता है? तो मित्रों पहाड़ी शैली में दिखाई देता है। सही जवाब डी के साथ। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। पच्चीस नंबर क्वेश्चन आपसे कह रहा है बाघ गुफा में रंगमहल किस नंबर की गुफा है? रंगमहल चौथी है, तीसरी है, पांचवी है, पहली है, आपको बताना है। रंगमहल, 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 सही जवाब चौथी लगाइएगा, इज राइट आंसर बनाइएगा। छब्बीस नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे ये है, हमजा नामा के चित्र किस समय बने थे? शाहजहां, अकबर, जहांगीर और औरंगजेब का नाम है। हमजा नामा का चित्रण आपको बताना है मित्रों, सही जवाब अकबर के साथ लगाना होगा, C is the right answer बनाना होगा। अगला क्वेश्चन सत्ताईस नंबर पूछ रहा है भारतीय कला नामक पुस्तक किसने लिखी? भारतीय कला किसकी है? जगदीश गुप्त की है, रामचंद्र शुक्ल की है, वासुदेव शरण अग्रवाल की है, फिर असित कुमार हालदार की है। भारतीय कला की अगर बात हो मित्रों तो सही जवाब वासुदेव शरण अग्रवाल लगाइए, C is the right answer बनाइए। बढ़ेंगे क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन ट्वेंटी एट नंबर आपकी स्क्रीन पर ये रहा। पूछ रहा है सत्यजीत रे की फिल्म है इनर आई। इनर आई किसके जीवन पर आधारित है? के जी सुब्रमण्यम, के के हेब्बर, बीसी सान्याल, विनोद बिहारी मुखर्जी। आपको बताना है इनर आई किसके जीवनी पर आधारित है मित्रों, सही जवाब विनोद बिहारी मुखर्जी लगाइएगा, D is the right answer बनाइएगा।
बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। उनतीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है कनिष्क की मूर्ति किस काल की देन है? नाम दिया गया गुप्त काल की है, कुषाण काल की है, शुंग काल की है, मौर्य काल की है। आपको बताना है कनिष्क, कनिष्क की मूर्ति किस काल की मानी जाती है। कनिष्क की अगर मूर्ति की बात हो मित्रों तो सही जवाब आपको कुषाण काल लगाना होगा, B is the right answer बनाना होगा। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन थर्टी नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा, डाटा डाट जोगी मारा गुफा के चित्रों का हिस्सा नहीं है। क्वेश्चन ढंग से पढ़ें उसके बाद आंसर्स दें। पूछा गया जोगी मारा जो छत्तीसगढ़ कहाँ पे है, सरगुजा जनपद में है ना, हाँ, तो उसका हिस्सा कौन सा नहीं है? मानव आकृतियां नहीं है, मछली नहीं है, हाथी नहीं है, या फिर नारियल के पेड़ के साथ प्रकृति दृश्य नहीं है। आपको उतना जोगी मारा जहाँ सीता बेगड़ा स्थित है, एशिया की सबसे पुरानी नाट्यशाला स्थित है, उसका हिस्सा कौन सा नहीं है? सही जवाब आपको देना है मित्रों। सही जवाब की अगर बात करते हैं तो नारियल पेड़ के साथ प्रकृति दृश्य वहां नहीं दर्शाया गया है। सही जवाब डी के साथ लगा लो। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। थर्टी वन नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है, न्यू बंगाल स्कूल की स्थापना किसने की? नाम दिया गया रविन्द्रनाथ टैगोर, अवनीनाथ टैगोर, गगनेन्द्रनाथ टैगोर और नंदलाल बोस। न्यू बंगाल स्कूल की स्थापना की अगर बात हो सही जवाब नंदलाल बोस के साथ जाएगा, D is the right answer बन जाएगा। अगला क्वेश्चन थर्टी टू नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा, स्टैचू ऑफ यूनिटी इनकी कलाकृति है। नाम दिया गया रामवीर सुतार की है, लक्ष्मा गौड़ की है, कृष्ण खन्ना की है और जो है एन एस रेशम की है। स्टैचू ऑफ यूनिटी की अगर बात हो मित्रों तो सही जवाब रामवीर सुतार होगा, first is the right answer होगा। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। तैंतीस नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है, शोकार्त उमा किसकी कृति है? शोकार्त उमा किसकी कृति है? शैलेंद्रनाथ डे की है, नंदलाल बोस की है, असित कुमार हालधर की है, फिर अवनींद्रनाथ टैगोर की है। शोकार्त उमा की अगर बात हो मित्रों तो सही जवाब मास्टर मोशा के साथ लगाओ, C is the right answer बनाओ, C is the right answer. बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन थर्टी फोर नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। चौंतीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है ideal of east, ideal of east किस कलाकार की पुस्तक है? नाम दिया गया ओंकाकुरा की है, ताइकॉन की है, आनंद कौटिस कुमार स्वामी की है या फिर हिंदिसा की है। आपको बताना है ideals of east, ideals of east की अगर बात हो मित्रों तो सही जवाब आपको ए के साथ देना होगा, ओंकाकुरा के साथ देना होगा, A is the right answer लगाओ। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन थर्टी फाइव नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा, शिल्प कथा और रूपवली तथा शिल्पाचार्य पुस्तकों के लेखक कौन है? नाम दिया गया स्टेला कैम्ब्रिज, नंदलाल बोस, आनंद कौटिस कुमार स्वामी या फिर जयाप्पा स्वामी। शिल्पकथा रूपावली और शिल्पाचार्य की अगर बात करें ये दोनों पुस्तकें बहुत बढ़िया से लिखा गया है नंदलाल बोस के द्वारा। सही जवाब बी के साथ दीजिए। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन थर्टी सिक्स नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा, श्रवण बेलगोला में गोमतेश्वर की जो मूर्ति है इसका निर्माण किसने करवाया था? नाम दिया गया चंद्रगुप्त मौर्य ने करवाया, अश्वमेघ ने करवाया, खारवेल ने करवाया या फिर चामुंडा राय ने करवाया। गोमतेश्वर की जो मूर्ति है मित्रों उसको चामुंडा राय के द्वारा बनवाया जाता है, तो सही जवाब आपको चामुंडा राय यानी D is the right answer देना होगा। अगला क्वेश्चन थर्टी सेवन नंबर आपकी स्क्रीन पर रहा, शांति निकेतन किस जनपद में स्थित है? पूछा गया हुगली में है, कोलकाता में है, बीरभूमि में है या फिर नादिया में है। बिल्कुल सही जवाब देना है मित्रों, ये क्वेश्चन छप चुका है एक बार, बीरभूमि में स्थित है, बंगाल वाला बेल्ट होता है। सही जवाब बी के साथ लगाओ। अगला क्वेश्चन थर्टी एट नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा, पूछ रहा है कला किस भाषा का शब्द है? नाम दिया गया हिंदी, संस्कृत, उर्दू और अंग्रेजी। आप जानते हैं कला, कला सबसे पहले कहाँ आता है? ऋग्वेद में आता है। कहाँ पे आता है? ऋग वेद में आता है। और ऋग्वेद किसमें लिखा गया है? संस्कृत भाषा में लिखा गया। तो ये कला किस भाषा का शब्द हो जाएगा? संस्कृत भाषा का, क्योंकि कला का सबसे पहला उल्लेख कहाँ दिखाई देता है? ऋग्वेद में दिखाई देता है। सही जवाब सी के साथ लगाओ मित्रों। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन थर्टी नाइन नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा और उनतालीस नंबर आपसे क्वेश्चन पूछ रहा है कि कोणार्क के सूर्य मंदिर में जगमोहन पर सूर्य की प्रतिमा स्थित है, किसने बनाई है? खान डायलाइट ने बनाया। हरा को जो है पूछा जा रहा है कि जगमोहन पर सूर्यदेव की जो प्रतिमा बनी है किससे बनी हुई है? तो खान डायलाइट से बना हुआ है, हरा क्लोराइड से बना हुआ है, काला बेसाल्ट की है या फिर काला ग्रेनाइट की है। आपको बताना है कोणार्क सूर्य मंदिर आप जानते होंगे कहाँ पे है? उड़ीसा में है। उड़ीसा में है ना? हाँ, जगमोहन सूर्य द्वार पे जो प्रतिमा बनी हुई है मित्रों वो किसकी बनी हुई है? तो हरा क्लोराइड की बनी हुई है। सही जवाब बी के साथ देना, B is the right answer लगाना। अगला क्वेश्चन चालीस नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा, अजंता की पूर्ण चित्रित गुफाओं की संख्या के विषय में निम्नलिखित विकल्पों में से कौन सा सही है? नियम दिया गया सात, छः, नौ और ग्यारह। आपको बताना अजंता की पूर्ण चित्रित गुफाओं की संख्या में निम्नलिखित विकल्पों में से कौन सा सही है? सही जवाब मित्रों सी के साथ देना, जो है छह आंसर्स लगाना, बी नहीं C is the right answer लगाना। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन 41 नंबर आपकी स्क्रीन पर रहा, यक्ष यक्षिणी की प्रतिमाओं का निर्माण किस शैली के अंतर्गत हुआ है? मथुरा शैली, होयसोल शैली, अमरावती शैली या फिर शुंग शैली। आपको बताना यक्ष यक्षिणी, यक्ष यक्षिणी बहुत फेमस रचना है और मथुरा शैली का बहुत बढ़िया नमूना है। सही जवाब फर्स्ट के साथ लगाओ मित्रों। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। बयालीस नंबर क्वेश्चन, अधिकांश कार्तिकेय मंदिर कहाँ स्थित है? त्रिकूट में है, अष्टकूट में है, पंचायतन में है या फिर दिव्यकूट में है? आपको बताना है अधिकांशतया काकिताय मंदिर कहाँ स्थित है। काकिताय मंदिर की अगर बात हो मित्रों तो सही जवाब त्रिकूट लगाना, first is the right answer बनाना। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। तैंतालीस नंबर क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है कि राजस्थान की कोटा शैली की विषय वस्तुओं की सर्वोत्कृष्ट है। आपको बताना है राजस्थान की जो कोटा शैली है उसका जो विषय बनाया गया है वो सबसे बढ़िया वाला कौन सा है? पशु का सबसे बढ़िया विषय है, रागमाला का है, जो है प्रतिकृति का है या फिर नायिका का है। तो कोटा शैली का जो विषय बनाया गया मित्रों, कोटा शैली का जो विषय बनाया गया वो सबसे बढ़िया पशुओं पर बनाया गया। सही जवाब फर्स्ट के साथ लगाओ। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। चौवालीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है सुहाग के नूपुर उपन्यास किसने लिखा है? पूछा गया बिशकदास ने लिखा, यशपाल ने लिखा, अमृतलाल नागर ने लिखा या फिर श्रीलाल शुक्ल ने लिखा। सुहाग के नूपुर की अगर बात हो मित्रों तो सही जवाब अमृतलाल नागर लगाइएगा, बीस राइट आंसर बनाइएगा। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। पैंतालीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है हमें प्राचीन पदककार उभारदार नक्काशी युक्त मूर्तिकला माया का स्वप्न कहाँ मिलता है? पूछा गया भरहुत वेदिका में मिला, सारनाथ स्तंभ में मिला, सांची वेदिका में मिला या फिर जेतवन पार्क में मिला। माया का स्वप्न आपको कहाँ दिखाई देता है? तो जो माया का स्वप्न है मित्रों भरहुत वेदिका में दिखाई देगा। सही जवाब फर्स्ट के साथ लगाओ। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। छियालीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है अजंता के चित्रों की चित्रण विधि क्या है? वास तकनीकी, तैलीय रंग, पेस्टल या फिर फ्रेस्को तकनीकी। अजंता, अजंता की जो चित्रण विधि दिखाई देती है मित्रों वो फ्रेस्को तकनीकी दिखाई देती है। तो सही जवाब आपको डी के साथ देना होगा।
बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन 47 नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। क्षितिनाथ मजूमदार किस विश्वविद्यालय में चित्रकला विभाग की स्थापना करते हैं? नाम दिया गया बीएचयू में, लखनऊ विश्वविद्यालय में, इलाहाबाद विश्वविद्यालय में या फिर विश्व भारती विश्वविद्यालय में। क्षितीन्द्रनाथ मजूमदार की बात हो रही है मित्रों, आपको सही जवाब इलाहाबाद विश्वविद्यालय लगाना होगा। C is the right answer लगाना होगा। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। अड़तालीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है, सिस्टिन चैपल में भित्तीय चित्रण बनाए गए थे। नाम दिया गया लियोनार्डो दा विंची के द्वारा, राफेल के द्वारा, माइकल एंजेलो के द्वारा या फिर ड्यूरर के द्वारा। सिस्टिन चैपल में जो भित्तीय चित्र बनाए जाते हैं मूल रूप से वो बनाए जाते हैं माइकल एंजेलो के द्वारा। तो आपको सही जवाब सी के साथ देना होगा मित्रों। C is the right answer लगाओ। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। उनचास नंबर क्वेश्चन कह रहा है, मारवाड़ स्कूल की प्रसिद्ध चित्र गोवर्धन पूजा, ये वो अठारहवीं शताब्दी की बढ़िया रचना और अंतिम रचना है, किस संग्रहालय में रखी हुई है? तो गोवर्धन पूजा कहाँ पे है? पिक्चर आर्ट गैलरी बड़ोदरा में है, राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में है, उनियारा महल उनियारा में है या फिर भारत कला भवन वाराणसी में है। आपको बताना गोवर्धन पूजा कहाँ पे रखा हुआ है? तो गोवर्धन पूजा मूल रूप से बड़ोदरा के पिक्चर आर्ट गैलरी में रखा हुआ है। First is the right answer बनाओ। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। पचास नंबर क्वेश्चन कह रहा है, अजंता का चित्र माता पुत्र, माता पुत्र ये यशोधरा और जो है राहुल की बात है, किस गुफा में चित्रित है? आपको बताना है कि दसवीं गुफा में है, सत्रहवीं गुफा में, सोलहवीं गुफा या फिर पहली गुफा। माता पुत्र की अगर बात हो मित्रों तो सही जवाब सत्रहवीं गुफा लगाइएगा, जिसे चित्रशाला कहा जाता है। सबसे ज्यादा चित्र पाए जाते हैं, वही सही जवाब होगा। प्रश्न संख्या इक्यावन की बात हो रही है। फिफ्टी वन नंबर क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है कि राजस्थानी जयपुर शैली के भित्तीय चित्र बनाए जाते हैं। नाम दिया गया संगमरमर पे है, सूखी सतह पे है, गीली सतह पे है या फिर ईंट की सतह पे है। तो राजस्थानी यानी जयपुर शैली के जो भित्तीय चित्र हैं मित्रों, जो दीवारों पे बनाए गए चित्र हैं वो कैसे बनाए गए? तो सही जवाब बनेगा गीली सतहों पे बनाए गए। B is the right answer. बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। बावन नंबर क्वेश्चन कह रहा है, बृहदरेश्वर मंदिर किसके द्वारा बनाया गया था? नरसिंह वर्मन फर्स्ट, पुलकेशन द्वितीय, राजा राजसिंह या फिर राजा राज चोलवन। बृहदरेश्वर मंदिर किसने बनवाया था? बृहदरेश्वर मंदिर की अगर बात हो मित्रों तो राजा राज चोलवन लगाइए। D is the right answer बनाइए। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। तिरपन नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे ये रहा। पूछ रहा है आपसे इनमें से कौन विस्कोसिटी टेक्निक, विस्कोसिटी टेक्निक के कुशल प्रिंट मेकर है? नाम दिया गया ज्योति भट्ट, अनुपम शोध, के लक्ष्मा गौड़ और जो है एन कृष्ण रेड्डी। सही जवाब होगा विस्कोसिटी टेक्निक। विस्कोसिटी टेक्निक की अगर बात हो तो एन कृष्ण रेड्डी की बात होगी। सही जवाब डी के साथ जाएगा। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। चौवन नंबर क्वेश्चन मित्रों आपसे पूछ रहा है कि महान चित्रकार और प्राध्यापक के जी सुब्रमण्यम का जो है देहांत किस वर्ष होता है? 2014, 2015, 2013 या फिर 2016। के जी सुब्रमण्यम की अगर मृत्यु की बात हो मित्रों तो 2016 का सन लगाना होता है। D is the right answer बनाना होता है। अगला क्वेश्चन पचपन नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। राम किंकर वैज का जन्म हुआ था, नाम दिया गया दिल्ली में हुआ, मध्य प्रदेश में हुआ, बंबई में हुआ या फिर बंगाल में हुआ। राम किंकर वैज के अगर जन्म की बात हो मित्रों तो आप सब जानते हैं कि बंगाल में जन्म होता है। सही जवाब डी के साथ लगाना होगा। अगला क्वेश्चन छप्पन नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। पूछ रहा है कला के शास्त्रीय रूप में दर्शन होता है नेट्रोडियम गिरजा का, एमिमर्स गिरजा का, रीम्स गिरजा का या फिर बोर्जेस गिरजा का। आपको बताना है कला के शास्त्रीय रूपों में दिग्दर्शन किसका होता है। तो कला के अगर शास्त्रीय रूपों की बात हो मित्रों तो सही जवाब रीम्स गिरजा लगाइए, B is the right answer बनाइए। फिर हम लोग बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन एक क्वेश्चन सत्तावन नंबर है, आपसे पूछ रहा है कि सडांग कलात्मक शरीर विच्छेद पुस्तक के रचयिता कौन है। सडांग कलात्मक शरीर विच्छेद, असित कुमार हालदार, नंदलाल बोस, अवनींद्रनाथ टैगोर और क्षितिनाथ मजुमदार का नाम दिया गया। अच्छा, क्षितिनाथ टैगोर का नाम दिया गया। पूछा गया सडांग कलात्मक शरीर विच्छेद, ये पुस्तक है वो बढ़िया पुस्तक है, अवनी बाबू की है। सही जवाब इसी के साथ बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। 58 नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे ये रहा। अट्ठावन नंबर क्वेश्चन कह रहा है ललित कला अकादमी की उन्नीस सौ पचपन ईस्वी में आयोजित पहली राष्ट्रीय कला प्रदर्शनी में ए एम एफ हुसैन को उनके किस चित्र का सर्वप्रथम राष्ट्रीय सम्मान मिलता है। नाम दिया गया जमीन के लिए, between the spider and the lamp के लिए, हनुमान के लिए या फिर मदर टेरेसा के लिए। आपको बताना है राष्ट्रीय सम्मान उन्हें किस चित्र के लिए मिलता है। तो सही जवाब जमीन के लिए मिलेगा एम एफ हुसैन को। First is the right answer लगाओ। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। 59 नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे ये रहा। पूछ रहा है कंपनी शैली का पतंग विक्रेता, पतंग विक्रेता शीर्षक किसने बनाया या किसके संग्रहालय में रखा हुआ है। राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में रखा हुआ है, राष्ट्रीय आधुनिक कला संग्रहालय नई दिल्ली में रखा हुआ है, भारत कला भवन वाराणसी में है या फिर इलाहाबाद संग्रहालय प्रयागराज में है। आपको बताना है पतंग विक्रेता जो शीर्षक है मूल रूप से कहाँ पे है, राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में है। First is the right answer बनाओ मित्रों। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। साठ नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे ये रहा। आपसे पूछ रहा है सन अठारह सौ बानवे ईस्वी में शिकागो जो अमेरिका में आयोजित विश्व चित्रकला सम, जो है समारोह है में भारतीय चित्रकाल के चित्रों को शामिल किया गया। राजा रवि वर्मा के, रविन्द्रनाथ टैगोर के, नंदलाल बोस के या फिर असित कुमार हालदार के। शिकागो में आयोजित विश्व चित्रकला सम्मेलन में या फिर समारोह में मूल रूप से किसके चित्र, तो राजा रवि वर्मा के चित्र शामिल होंगे। First is the right answer लगाओ मित्रों। बढ़ रहे हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। 61 नंबर क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है सुरा सुंदरी और युद्ध। सुरा सुंदरी और युद्ध ये तैलीय रचना है, शीर्षक से किसने बनाया चित्र? राजा रवि वर्मा, अवनींद्रनाथ टैगोर, अब्दुल रहमान चुगतराई और मकबूल फिदा हुसैन का नाम है। सुरा सुंदरी और युद्ध की अगर बात हो मित्रों, बहुत अच्छी रचना है और जो है तैल रचना है। अवनी बाबू इसके सही जवाब बन रहे हैं। B is the right answer लगा लो। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। बासठ नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे ये रहा। पूछ रहा है पाल चित्रकला किस प्रदेश की है? नाम दिया गया नेपाल की है, बिहार की है, उड़ीसा की है और बंगाल की है। ऑप्शंस में सही जवाब जो बनेगा बंगाल के साथ बनेगा। दीदी वाला प्रदेश Bengal, D is the right answer. तिरसठ नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे ये रहा। सित्तनवासल गुफाओं की छत पर डाडाडाट की छवियां दिखाई देती हैं। नाम दिया गया कमल सरोवर है, भगवान विष्णु है, भगवान शिव है या फिर बुद्ध हैं। तो जो सित्तनवासल है तमिलनाडु में गुफा पाई जाती है, उसकी छतों पे क्या दिखाई देता है? तो उसकी छतों पे मूल रूप से कमल सरोवर दिखाई देता है। First is the right answer लगाओ मित्रों। अगला क्वेश्चन 64 नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा।
सित्तनवासल गुफा किस राज्य में स्थित है? पूछा गया मध्य प्रदेश में, महाराष्ट्र में, तमिलनाडु में या फिर उत्तर प्रदेश में। तो सित्तनवासल गुफा है कौन से राज्य में है मित्रों? तो सित्तनवासल गुफा मूल रूप से तमिलनाडु प्रांत में है। सही जवाब बी के साथ देना पड़ेगा। B is the right answer लगाओ। अगला क्वेश्चन पैंसठ नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। परमानंद चोयल कहाँ के चित्रकार हैं? नाम दिया गया उदयपुर के हैं, अजमेर के हैं, जयपुर के हैं या फिर चित्तौड़ के हैं। परमानंद चोयल की अगर बात हो मित्रों तो जयपुर आंसर्स लगाना, B is the right answers बनाना। अगला क्वेश्चन छाछठ नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। पूछ रहा है शेर के शिकार का विषय निम्नलिखित में से किस पाषाण उद्धृत मूर्तिकाओं में चित्रित है? नाम दिया गया मिस्र में, भारत में, असीरिया में या फिर ऑस्ट्रेलिया में। आपको बताना है शेर का शिकार का विषय। शेर के शिकार का अगर विषय बात करें मित्रों तो मूल रूप से असीरिया लगाना, B is the right answer बनाना। अगला क्वेश्चन सड़सठ नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। पूछ रहा है कहाँ उद्भृत मूर्तिकला में चित्रलिपि का प्रयोग किया गया है? कहाँ उद्भृत मूर्तिकला में चित्रलिपि का प्रयोग किया गया था? नाम दिया गया चीन, यूरोप, मैक्सिको और मिस्र। सही जवाब क्या बनेगा मित्रों? तो सही जवाब मिस्र के साथ बनेगा। D is the right answer लगाना। अड़सठ नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है। कहाँ की एक विख्यात राककट का मंदिर स्थित है? नाम दिया गया खजुराहो, एलोरा, कोणार्क और मथुरा। राकट का मंदिर कहाँ है? सही जवाब क्या बनेगा मित्रों? सही जवाब एलोरा के साथ बनेगा। C is the right answer बनेगा। बढ़ रहे हैं अगले क्वेश्चंस की तरफ। 69 नंबर क्वेश्चंस ये रहा। उनहत्तर नंबर क्वेश्चंस कह रहा है कौन सा मूर्तिकार अपने पाषाण नक्काशी के लिए मशहूर है? नाम दिया गया रोडिन, हेनरी मूर, बोरडेल या फिर डेंगा। सही जवाब बताना होगा कौन सा मूर्तिकार है जो अपनी पाषाण नक्काशी के लिए ज़्यादा फेमस है। तो पाषाण नक्काशी के लिए रोडिन का नाम ज़्यादा बढ़िया से लिया जा रहा है। First is the right answer बना लो मित्रों। बढ़ रहे हैं अगले क्वेश्चंस की तरफ। सत्तर नंबर क्वेश्चंस कह रहा है पाषाण में हाथियों की उद्धृत मूर्तिकाएं जीवंत हैं, जैसे खजुराहो मंदिर की हैं, जैसे सांची स्तूप की हैं, जैसे अजंता गुफा की हैं, जैसे महाबलीपुरम की हैं। आपको बताना पाषाण में जो हाथियों की उद्धृत मूर्तिकाएं हैं कहाँ जीवंत हैं? तो सही जवाब महाबलीपुरम के साथ जाएगा। D is the right answer बनेगा मित्रों। अगला क्वेश्चन 71 नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। पूछ रहा है संगमरमर की विश्वविख्यात मूसा की मूर्ति, मूसा की मूर्ति किसके द्वारा बनाई गई थी? नाम दिया गया लियोनार्डो दा विंसी के द्वारा बनाया गया, पाब्लो पिकासो के द्वारा बनाया गया, रोडिन ने बनाया या फिर माइकल एंजेलो के द्वारा मूसा की मूर्ति बनाई जाती है। सही जवाब क्या होगा? तो मूसा की मूर्ति माइकल एंजेलो की है। सही जवाब डी के साथ देना, D is the right answer लगाओ। अगला क्वेश्चन 72 नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। बीजापुर का प्रसिद्ध गोल गुम्बद, गोल गुम्बद वर्तमान में किस राज्य में स्थित है? नाम दिया गया तमिलनाडु, तेलंगाना, कर्नाटक और महाराष्ट्र। बीजापुर का जो गोल गुम्बद है मित्रों वो सही जवाब बनेगा कर्नाटका राज्य के साथ। B is the right answer लगाना होगा। सही जवाब बी के साथ बनेगा। अगला क्वेश्चन 73 नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। चंडीगढ़ शहर, चंडीगढ़ शहर जिसे सिटी ब्यूटीफुल कहा जाता है का वास्तुकार कौन था? नाम दिया गया एल राइट हैं, ली कार्बूजियर हैं, अमरनाथ सहगल हैं और सतीश चंद्र गुजराल हैं। चंडीगढ़ शहर की अगर बात हो मित्रों तो आप सब जानते हैं कि ली कार्बूजियर इसके वास्तुकार हैं। C is the right answer बनाओ। अगला क्वेश्चन 74 में आओ। पूछ रहा है मानव आकृतियों को निम्नलिखित में से किस मूर्तिकला के द्वारा सरलीकृत किया गया है?
क्लासिकल यूनानी मूर्तिकला, क्लासिकल भारतीय मूर्तिकला, गांधार मूर्तिकला या फिर चीनी मूर्तिकला। मानव आकृतियों को निम्नलिखित में से किस मूर्तिकला में सरलीकृत किया गया है? अगर सरलीकृत की बात करें तो क्लासिकल यूनानी मूर्तिकला लगाइए। First is the right answer बनाइए। बढ़ रहे हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। पचहत्तर नंबर क्वेश्चन कह रहा है एलोरा की गुफाएं डाडाडाट के निकट स्थित हैं। नाम दिया गया एलिफेंटा, बाघ गुफा, अजंता गुफा या फिर सित्तनवासल गुफा। तो जो एलोरा की गुफा है मित्रों वो अजंता गुफा में स्थित। सही जवाब बी के साथ दीजिए। अगला क्वेश्चन सेवेंटी सिक्स नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। यामिनी रंजन राय के यामिनी रंजन राय ने किससे कला प्रेरणा ग्रहण की? नाम दिया गया लोक कला से, कंपनी शैली से, बसोहली शैली से या फिर रूमी कलम से। यामिनी रंजन राय जिन्हें भारत का पिकासो कहा जाता है, लोक कलाओं से खूब ज़्यादा कला की प्रेरणा को ग्रहण किया है। First is the right answer बन रहा है। सतहत्तर नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है, पूछ रहा है दिलवाड़ा मंदिर बना हुआ है बालू पत्थर से, अंबा संगमरमर से, मरकाना संगमरमर से या फिर चूना पत्थर से। आपको बताना है दिलवाड़ा का जैन आबू मंदिर जो है कैसा है, तो सही जवाब अंबा संगमरमर से जाएगा। B is the right answer बनेगा। अगला क्वेश्चन सेवेंटी एट नंबर आपसे पूछ रहा है, आधुनिक कला में कौन सी शैली मानव आकृतियों का प्रतिनिधित्व नहीं करती है? आपसे पूछ रहा है कौन सी नहीं करती है, पूछा गया है, सही जवाब आपको देना है। अतियथार्थवाद, द्वयामवाद, न्यूनतम कलावाद या फिर घनवाद। तो सही जवाब जो बनेगा मित्रों वो आधुनिक कला में कौन सी शैली मानव आकृतियों का प्रतिनिधित्व नहीं करती है, तो न्यूनतम कलावाद ऐसी जो है शैलियों को नहीं अपनाती है। पढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। 79 नंबर क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है किसने पुस्तक लिखा dance of Shiva? Dance of Shiva Avani Babu की है, के जी सुब्रमण्यम की है, रतन परामू की है या फिर आनंद कुमार स्वामी की है। डांस ऑफ शिवा की बात करें तो आनंद कोटेश कुमार स्वामी लगाओ, D is the right answer बनाओ। अगला क्वेश्चन अस्सी नंबर अपनाओ। अस्सी नंबर क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है कि मानव आकृतियां नृत्य आकृतियों की भांति दिखाई देती हैं। क्वेश्चंस कह रहा है मिस्र की मूर्तिकला में, भारतीय मूर्तिकला में, यूनानी मूर्तिकला में या फिर मैक्सिकन मूर्तिकला में। आपको सही जवाब देना है कि मानव आकृतियां ये नृत्य आकृतियों की भांति कैसी दिखाई देती हैं। तो यूनानी मूर्तिकलाओं में बढ़िया से दिखाई देती हैं कि मानव आकृतियां और नृत्य आकृतियां एक साथ हैं। सही जवाब सी के साथ बनेगा मित्रों। अगला क्वेश्चन 81 नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। आपसे पूछ रहा है डी बर्घर्स ऑफ कैलाइसस ये ब्रांज माध्यम में मूर्ति शिल्पी है, किसने बनाया ये आपसे पूछ रहा है कि आंगस्त रोंडन का है, माइकल एंजेलो का है, हेनरी मूर का है या फिर लियोनार्डो दा विंची का है। सही जवाब देना है डी बार्घर्स ऑफ कैलाइसस की अगर बात हो मित्रों तो सही जवाब जो बनेगा ये मूर्ति शिल्पी आंगस्ट रोंडिन का है। सही जवाब फर्स्ट के साथ लगाओ। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन 82 नंबर आपकी स्क्रीन पे है। आपसे पूछ रहा है कौन सा तुलनात्मक रूप में सबसे पहले बनाया गया। नाम दिया गया अजंता गुफा, खजुराहो मंदिर, सांची स्तूप या फिर कोणार्क मंदिर। सही जवाब आपको देना है। तुलनात्मक रूप में सबसे पहले कौन सा बनता है, तो सही जवाब बनेगा सांची का स्तूप। B is the right answer. बढ़ रहे हैं अगले क्वेश्चंस की तरफ। अगला क्वेश्चन 83 नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। आपसे पूछ रहा है कि उस भारतीय आधुनिक मूर्तिकार का नाम बताओ जिसने रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के गेट पर यक्ष यक्षिणी स्मारकीय मूर्ति बनाया। बहुत बढ़िया पूछा जाता है, दिल्ली में यक्ष यक्षिणी है डीपी राय चौधरी की, कि कर्माकर बंधु की, या फिर शंखो चौधरी की, या फिर रामकिंकर वैज की। यक्ष यक्षिणी की मूर्ति नई दिल्ली में मूल रूप से रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया यानी आरबीआई के गेट पे है। सही जवाब बनेगा किसके साथ? शंखो चौधरी नहीं, राम किंकर बैज के साथ जाएगा मित्रों। D is the right answer बनेगा। अगला क्वेश्चन 84 नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। चौरासी नंबर कह रहा है किसने बाल जाक के स्मारकीय मूर्तिशिल्प को बनाया था? नाम दिया गया बेरोडे ने बनाया है, डाउमियर ने बनाया है, स्परीटीन ने बनाया या फिर रांडिन ने बनाया है। बालजाक के स्मारकीय मूर्तिशिल्प किसके द्वारा बनाए जाते हैं? तो जो सही जवाब बनेगा मित्रों वो राडिन के साथ बनेगा। D is the right answer होगा। बढ़ रहे हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन 85 नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। पचासी नंबर क्वेश्चन कह रहा है वीनस डी मिल्लो प्रसिद्ध संगमरमर मूर्ति है प्राचीन यूनानी मूर्तिकला की, क्लासिकल यूनानी मूर्तिकला की, इंस्ट्रक्शन मूर्तिकला की या फिर संक्रांति यूनानी मूर्तिकला की। आपको बताना है Venus de Milo. Venus de Milo की अगर बात हो मित्रों तो प्राचीन यूनानी मूर्तिकला का बढ़िया नमूना है। First is the right answer लगाओ। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। 86 नंबर क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है उन्नीस सौ चौंसठ ईस्वी में मदन लाल नागर को उनकी किस तैलीय कृति के लिए राष्ट्रीय पुरस्कार मिलता है? An old city, city scape तीन, कंपोजिशन या फिर कोई नहीं। आपको बताना मदन लाल नागर को किस तैलीय रचना के लिए राष्ट्रीय पुरस्कार मिला? तो मदन लाल नागर जी को एन ओल्ड सिटी एक पुराना शहर के लिए राष्ट्रीय पुरस्कार मिलता है। First is the right answer लगाइएगा। मदन लाल नागर वही हैं जो मूल रूप से लखनऊ के चितेरे होने का गौरव प्राप्त किए हैं। अगला क्वेश्चन 87 नंबर पूछ रहा है, मैं चीज़ों को ज्यामितीय रूप जैसे घन, शंकु, बेलन, गोला इत्यादि में देखता हूँ, किस कलाकार का कथन है? टर्नर का है, पाल सेजान का, हेनरी मूर का या फिर हेनरी मातिस का है। तो मैं चीज़ों को ज्यामितीय रूप में जैसे घन, शंकु, बेलन और गोला के रूप में ही देखता हूँ, यह कथन मूल रूप से पाल सेजान। सही जवाब पाल सेजान के साथ जाएगा। C is the right answer बनाना मित्रों। अगला क्वेश्चन 88 नंबर पूछ रहा है, उत्तर प्रदेश में उस स्थान का नाम बताओ जो चीनी मिट्टी के लिए विख्यात था। नाम दिया गया कानपुर, चुनार, प्रयागराज और लखनऊ। आपको बताना है चीनी मिट्टी के लिए फेमस स्थान, तो चुनार होगा। C is the right answer लगाना। अगला क्वेश्चन 89 नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। नवासी नंबर क्वेश्चन कह रहा है प्रसिद्ध स्मारक ताजमहल किसके समय में बना? नाम दिया गया अकबर, अशोक, शाहजहां और औरंगजेब। आपको बताना ताजमहल किसके समय, तो शाहजहां के समय। B is the right answer लगाओ और बढ़ो अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन नब्बे नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा, उस मूर्तिकार का नाम बताओ जिसने सर्पिल रूप में कुछ रचनाएं बनाई। सर्पिल रूप में धनराज भगत ने बनाई, चिंतामणि कर ने बनाई, शंखो चौधरी ने बनाई या फिर कुक्की रमन ने बनाई। सर्पिल रूप में मूल रूप से जो संरचनाएं बनाए जाते हैं शंखो चौधरी के द्वारा बनाए गए, तो सही जवाब बी के साथ दो मित्रों, B is the right answer लगाओ। अगला क्वेश्चन 91 नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा, पूछ रहा है हम कहाँ स्टेचू ऑफ स्फिंग पाते हैं? स्टेचू ऑफ स्फिंग कहाँ स्थित है? यूनान में है, बेबीलोन में है, सीरिया में है या फिर मिस्र में है? आपको बताना स्टेचू ऑफ स्फिंग कहाँ पे स्थित है मित्रों, तो सही जवाब मिस्र के साथ जाएगा, D is the right answer हो जाएगा। सही जवाब डी के साथ लगाओ। अगला क्वेश्चन 92 नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा, पूछ रहा है किसने ट्रंप ऑफ लेबर मूर्तिकला बनाई जो मॉडर्न आर्ट गैलरी नई दिल्ली में रखी हुई है। ट्रंप ऑफ लेबर किसकी है? चिंतामणि कर की है, रामबी सुतार की है, डीपी राय चौधरी की है या फिर रामकिंकर वैज की है। ट्रंप ऑफ लेबर मूर्ति की अगर बात हो मित्रों तो सही जवाब देवी प्रसाद राय चौधरी लगाइए, B is the right answer लगाइए। 125 क्वेश्चंस का सेट है, इस क्रम में आप 93 नंबर क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं। पूछ रहा है उस मूर्तिकार का नाम बताओ जो मुख्यतया पाषाण नक्काशी कर रहा है। नाम दिया गया मुकुल पवार है, सरवरी राय चौधरी हैं, विपिन गोस्वामी हैं या फिर मीरा मुखर्जी हैं। बताना है बढ़िया वाला मूर्तिकार है और पाषाण नक्काशीकार है, पाषाण काल में बढ़िया नक्काशी किया है, उसका नाम है Sarbari Rai Chaudhary. B is the right answer बन रहा है। अगला क्वेश्चन 94 नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा, पूछ रहा है ईस्तार गेट। ईस्तार गेट 575 ईसा पूर्व का एक बढ़िया डाटा है। पूछा गया सूसा में है, मिस्र में है, बेबीलोन में है या फिर एथेंस में है। ईस्तार गेट की अगर बात हो मित्रों तो सही जवाब बेबीलोन के साथ लगाओ, B is the right answer बनाओ। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन 95 नंबर पूछ रहा है चित्रकारी को दक्खनी शैली स्कूल किसके समकालीन माना जाता है? तो चित्रकारी की दक्खनी स्कूल जो शैली है मूल रूप से जैनीय चित्रकारी में है, मुगलिया चित्रकारी में है, राजस्थानी चित्रकारी में है या फिर कंपनी चित्रकारी में है। तो दक्खनी शैली का स्कूल माना जाता है वो समकालीन होता है मुगलिया चित्रकारी के। तो सही जवाब बी के साथ दो मित्रों। अगला क्वेश्चन 96 नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा, बर्निन की मूर्तिकला को जाना जाता है। नाम दिया गया क्लासिकल मूर्तिकला के रूप में, रोमांटिक मूर्तिकला के रूप में, बरोक मूर्तिकला के रूप में या फिर आदर्शवादी मूर्तिकला के रूप में। बर्निन की मूर्तिकला जो मानी जाती है मित्रों वो मानी जाती है किसके लिए? तो बरोक मूर्तिकला के रूप में मानी जाती है। C is the right answer बनाना होगा। अगला क्वेश्चन 97 नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा, संगमरमर मूर्तिकला यानी bird in space. Bird in space किसका है? रांडिन का है, बारबरा हेपर्थ का है, स्ट्रीन का है या फिर ब्रांकुसी का है। आपको बताना है bird in space. Bird in space 1923 की रचना है। आपको बताना है किस कलाकार की है, तो ब्रांकुसी आंसर्स लगाना, D is the right answers बनाना। अगला क्वेश्चन 98 नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा, पूछ रहा है किसने सीमेंट कंक्रीट जिसे बलुआ ढालू कहा जाता है गांधी दर्शन का भित्तीय चित्र बनाया। गांधी दर्शन उन्नीस सौ उनहत्तर की रचना है, सतीश गुजराल ने बनाया, रामबीर सुतार ने बनाया, के जी सुब्रमण्यम की रचना या फिर शांकु चौधरी की रचना है। गांधी दर्शन किसने कंक्रीट माध्यम में बनाया है, तो कंक्रीट माध्यम में के जी सुब्रमण्यम के द्वारा बनाया जाता है। सही जवाब सी के साथ दो मित्रों। अगला क्वेश्चन 99 नंबर आपके स्क्रीन पे ये रहा, पूछ रहा है Sydney Opera House. Sydney Opera House ये प्रदर्शन कलाओं का बहुस्थलीय केंद्र माना जाता है जिसे जॉर्ज उत्जान से डिजाइन किया गया था, कहाँ स्थित है? तो सिडनी ओपेरा हाउस एशिया में है, ऑस्ट्रेलिया में, यूरोप में या फिर अफ्रीका में है। आपको आंसर्स देना था मित्रों, या ऑस्ट्रेलिया में है। सही जवाब सी के साथ बढ़ेंगे अगले क्वेश्चंस की तरफ। 100 नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे ये रहा, बीसवीं शताब्दी की कला की महत्वपूर्ण लेखक कौन है? हेनरी मातिस है, हार्बर्ट रीड है, ब्रांकुशी है या फिर वसारा है। बीसवीं शताब्दी की कला पर महत्वपूर्ण लेखक की अगर बात करते हैं तो हार्बर्ट रीड लगाइए, C is the right answer बनाइए। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ 101 नंबर क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है, उस मूर्तिकार का नाम बताओ जिसने कांस्य में बछड़ा बछड़ा विषय पर कुछ रचनाएं बनाई। नाम दिया गया बलबीर संकट, सांको चौधरी, गिरीश भट्ट या फिर राघव कनेरिया। सही जवाब बताना बछड़ा किसकी रचना है। बछड़ा के लिए राघव कनेरिया जिम्मेदार हैं। सही जवाब सी के साथ बन रहा है मित्रों, C is the right answer. बढ़ रहे हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। 102 नंबर क्वेश्चन कह रहा है, प्रसिद्ध ग्रंथ उत्तर रामचरित का संबंध किससे है? भवभूति से, कालिदास से, शूद्रक से या फिर भास से। उत्तर रामचरित किसने लिखा है मित्रों? सही जवाब आपको देना है। आप जानते हैं भवभूति कृत है Uttar Ramcharit. First is the right answer. 103 number question आपकी स्क्रीन पे ये रहा। आपसे पूछ रहा है 103 नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा मंदिर नागर शैली का है? नागर शैली का लिंगराज मंदिर है या फिर परशुरामेश्वर मंदिर है भुवनेश्वर का, या फिर कैलाशनाथ मंदिर है कांचीपुरम का, या फिर कंदरिया महादेव मंदिर है खजुराहो का। नागर शैली का बढ़िया नमूना कौन सा है? तो सही जवाब कंदरिया महादेव मंदिर बनेगा, खजुराहो वाला। D is the right answer लगाओ। 104 नंबर क्वेश्चन सॉल्व करो। पूछ रहा है आपसे कि transformation of nature in art, transformation of nature in art के लेखक कौन है? Stella Cambridge, V S Agarwal, Anand Kaudesh Kumar Swamy या फिर Vincent A Smith. Transformation of nature in art की अगर बात हो मित्रों तो सही जवाब आपको आनंद कौड़ेश कुमार स्वामी देना होगा। C is the right answer लगाना होगा। अगला क्वेश्चन 105 नंबर क्वेश्चन कह रहा है, जल रंगों के जाने माने चित्रकार रहे हैं रामनाथ पसरींचा रहे हैं, पारितोष सेन रहे हैं, राम मनोहर सिन्हा रहे हैं या फिर रामकुमार रहे हैं। आपको बताना जल रंगों के जाने माने चित्रकार कौन है? तो जल रंग में मा, जाने माने चित्रकार जो है रामनाथ पसरींचा रहे हैं। First is the right answer रहा है। बढ़ रहे हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन 106 नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। कुषाण राजा कनिष्क की अर्ध प्रतिमा जो धड़ है किस संग्रहालय में स्थित है? नाम दिया गया राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में है, भारतीय संग्रहालय कोलकाता में है, लाहौर संग्रहालय पाकिस्तान में है या फिर पुरातत्व संग्रहालय मथुरा में है। आपको बताना है कुषाण राजा कनिष्क की जो अर्ध प्रतिमा है किस संग्रहालय में रखी हुई है? तो सही जवाब पुरातत्व संग्रहालय मथुरा लगाओ। D is the right answer बनाओ। अगला क्वेश्चन 107 नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। पूछ रहा है मथुरा स्थित लुड़ू वसही मंदिर, लुड़ू वसही मंदिर किस धर्म से संबंधित है? नाम दिया गया सिख धर्म, जैन धर्म, बौद्ध धर्म, हिंदू धर्म। सही जवाब आपको देना है। लुड़ू वसही मंदिर की अगर बात हो मित्रों तो सही जवाब जैन धर्म के साथ दीजिएगा। C is the right answer बनाइएगा। अगला क्वेश्चन 108 नंबर है। बी जो है क्वेश्चन पूछ रहा है 108 नंबर पूछ रहा है सांची का महान स्तूप किस सम्राट द्वारा बनवाया गया? सांची का महान स्तूप कनिष्क ने बनवाया, अशोक ने बनवाया, हर्षवर्धन का है या फिर चंद्रगुप्त विक्रमादित्य ने बनवाया। तो सांची का जो महान स्तूप है मित्रों वो बनाया जाता है अशोक महान के साथ। तो सही जवाब बी के साथ देना, Ashok is the right answer लगाना। अगला क्वेश्चन 109 नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। आपसे पूछ रहा है कि मंडना, मंडना लोककला किस राज्य की है? नाम दिया गया राजस्थान, उत्तर प्रदेश, गुजरात और महाराष्ट्र। मंडना की अगर बात हो मित्रों तो राजस्थान के साथ आंसर शेयर करना। B is the right answer बनाना। मंडना लोककला है राजस्थान की, बी के साथ आंसर शेयर करो। अगला क्वेश्चन 110 नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा।
किसने शासनकाल में जो है तूती नामा पुस्तक चित्रित होती है? तूती नामा का चित्रण जो है हुमायूं के काल में हुआ, जहांगीर के काल में हुआ, अकबर के काल में हुआ या फिर शाहजहां के काल में हुआ? तो आपको बताना है तूती नामा का चित्रण है किस काल का है, तो सही जवाब अकबर के साथ देना होगा, B is the right answer बनाना होगा। अगला क्वेश्चन 111 नंबर आपकी स्क्रीन पे ही रहा। 111 नंबर क्वेश्चन कह रहा है ग्यारहवीं शताब्दी में भारतीय चित्रकला के षडांगों को किसने व्याख्यातित किया था? नाम दिया गया षडांगों को यशोधर पंडित ने, भोज ने, कौटिल्य ने या फिर कालिदास ने। तो आप जानते हैं ग्यारहवीं बारहवीं शताब्दी में यशोधर पंडित ने षडांग के बारे में लिखा, जबकि अगर बात हो उन्नीस सौ इक्कीस की तो आपको अवनी बाबू भी आंसर याद रखना चाहिए। रूप भेदा प्रमाणानि भावलावण योजनम सदृश वर्णिका भंगम इति षडांकम की बात होती है। First is the right answer लगाओ। अगला क्वेश्चन 112 नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। 112 नंबर क्वेश्चन कह रहा है कौन सी गुफाएं 2003 में वर्ल्ड हेरिटेज साइट में शामिल की गई? नाम दिया गया भीमबेटका, बेल्लारी, पंचमढ़ी और जो है विशाल सारंगम की बात हो तो वर्ल्ड हेरिटेज साइट में कौन सी गुफाएं शामिल होती हैं? सही जवाब मित्रों फर्स्ट के साथ जाएगा, भीमबेटका के साथ जाएगा। अगला क्वेश्चन 113 नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। 113 नंबर क्वेश्चन कह रहा है रमजनामा पुस्तक किस भारतीय कथा पे आधारित है? नाम दिया गया रामायण पे है, पंचतंत्र पे है, महाभारत पे है या फिर आत्मकथा पे है। रमजनामा पुस्तक किस भारतीय कथा पे आधारित है? रमजनामा की अगर बात हो मित्रों तो महाभारत के साथ आंसर्स देना, B is the right answers लगा लेना। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। 114 नंबर क्वेश्चन कह रहा है प्रजनन एवं विकास का प्रतीक रंग कौन सा है? प्रजनन और विकास का रंग लाल है, हरा है, नीला है, नारंगी है। आपको बताना है विकास का रंग हरा होता है, तो सही जवाब सी के साथ देना। अगला क्वेश्चन 117 नंबर नहीं 115 नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। पूछ रहा है भाव कला को क्या देता है? नाम दिया गया लय देता, परिवर्तन देता, परिवर्तन देता, परिवर्तन देता, परिवर्तन देता या फिर अभिव्यक्ति देता। तो भाव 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 अभिव्यक्ति देता है, ये परिवर्तन है। एक जगह जो है लावणी कर लीजिए, लावणी कर लीजिए, ठीक है, दो जगह परिवर्तन लिखा हुआ। अभिव्यक्ति देता, भाव कला को अभिव्यक्ति देता। सही जवाब डी के साथ देना मित्रों, D is the right answer लगाओ। अगला क्वेश्चन 116 नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। पूछ रहा है सेजान गोंगवा और मातिस से प्रभावित होने वाले के बाद जो है ब्लू लेडी चित्रित करते हैं। सेजान गोंगवा और मातिस से प्रभावित होने के बाद किसने ब्लू लेडी चित्रित की? नाम दिया गया फ्रांसिस न्यूटन सूजा ने ब्लू लेडी बनाई, अमृता शेरगिल की है, तैयब मेहता की है या फिर निरंजन राय की है। ब्लू लेडी बहुत अच्छी रचना है और अमृता शेरगिल की है। सही जवाब सी के साथ दो मित्रों। अगला क्वेश्चन 117 नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। पूछ रहा है भारत में डेनिस मिशन, डेनिस मिशन सबसे पहले पुस्तक कब छपती है? भारत में उन्नीस सौ नहीं पंद्रह सौ छप्पन में छपी, अठारह सौ ईस्वी में छपी, सत्रह सौ बारह में छपी या फिर अठारह सौ साठ में छपी। डेनिस मिशन की अगर बात हो, भारत में छपने की बात हो, सत्रह बारह लगाइए answers, B is the right answers. अगला क्वेश्चन एक सौ अठारह नंबर आपकी स्क्रीन पे रहा। उस मूर्तिकार का नाम बताइए जिसने ग्यारह मूर्ति शिल्पी दिल्ली में प्रदर्शित की हो। मृणालिनी मुखर्जी, डीपी राय चौधरी, मीरा मुखर्जी और उषा रानी हुजा का नाम दिया गया है। ग्यारह मूर्ति शिल्पी दिल्ली में प्रदर्शित की। सही जवाब क्या बन रहा है? डीपी राय चौधरी बन रहा है, Devi Prasad Rai Chaudhary, B is the right answer. अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे ये रहा। एक सौ उन्नीस नंबर क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है, क्या पूछ रहा है आपसे? आपसे पूछ रहा है किसने मेघदूत चित्रावली 1945 में चित्रित किया। मेघदूत चित्रावली 1945 में किसने चित्रित किया? रामगोपाल विजयवर्गीय, राम जायसवाल, असित कुमार हालधर, शैलेंद्रनाथ डे। आपको सही जवाब देना होगा मित्रों। तो याद रखिएगा मेघदूत की अगर बात हो तो रामगोपाल विजयवर्गीय की बहुत अच्छी रचना है। First is the right answer बनेगा। अगला क्वेश्चन 122।
बीस नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। 120 नंबर क्वेश्चन कह रहा है केजी सुब्रमण्यम का जन्म डाटा डाट में हुआ, बिहार में, उड़ीसा में, राजस्थान में, केरला में। केजी सुब्रमण्यम के अगर जन्म की बात हो मित्रों तो सही जवाब केरल के साथ जाएगा, बी नहीं, D is the right answer बनाओ। अगला क्वेश्चन 121 यानी 121 नंबर क्वेश्चन पूछ रहा है आपसे, महिषासुर किसने चित्रित किया है? नाम दिया गया सोमनाथ और सतीश चंद्र गुजराल, जे स्वामीनाथन, तैयब मेहता। महिषासुर की अगर बात हो मित्रों तो सही जवाब तैयब मेहता के साथ दीजिए, D is the right answer बनाइएगा। अगला क्वेश्चन 122 नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा, अकबर पदमसी। अकबर पदमसी किस ग्रुप के कलाकार हैं? नाम दिया गया कोलकाता ग्रुप के हैं, पैक ग्रुप के हैं, बॉम्बे ग्रुप के हैं, फिर ग्रुप अठारह नब्बे के हैं। सही जवाब देना, अकबर पदमसी किस ग्रुप कलाकार हैं? अकबर पदमसी की अगर बात हो मित्रों तो पैक ग्रुप के बहुत अच्छे कलाकार रहे हैं। सही जवाब प्रोग्रेसिव आर्टिस्ट ग्रुप लगाओ, C is the right answer बनाओ। अगला क्वेश्चन 123 नंबर आपसे यह रहा, पूछ रहा है कुल्लू शैली को प्रकाश में लाने का श्रेय किसका है? आनंद कोटिश कुमार स्वामी ने कुल्लू शैली को खोजा है, या फिर जेसी फ्रेंच ने खोजा, ए बी हैवले ने खोजा, या फिर रायकृष्ण दास का है। कुल्लू शैली की अगर बात हो तो प्रकाश में लाने का जो काम होगा जेसी फ्रेंच का होगा। सही जवाब बी के साथ दो मित्रों, B is the right answer बनाओ। अगला क्वेश्चन 124 नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा, काव्य दर्शन पुस्तक के लेखक कौन थे या कौन है? नाम दिया गया दांडी है, भोज है, सोमेश्वर है, कालिदास है। काव्य दर्शक, काव्य दर्शक, काव्यदर्श की अगर बात हो मित्रों तो काव्यादर्श के लिए आप सही जवाब जो चुनेंगे मित्रों दंडी के साथ चुनेंगे। First is the right answer लगाएंगे। अगला क्वेश्चन 125 नंबर, ये अंतिम क्वेश्चन है आज के इस टेस्ट का। क्वेश्चन पूछ रहा है खजुराहो मंदिर किस राज्य में स्थित है? नाम दिया गया उत्तर प्रदेश में, राजस्थान में, महाराष्ट्र में या फिर मध्य प्रदेश में। आपको बताना है खजुराहो कहाँ स्थित है। खजुराहो सोया हुआ प्रदेश मध्य प्रदेश में स्थित है, तो डी के साथ आंसर बन रहा है मित्रों।